हेलो इन्वेस्टर्स, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। तो आज की वीडियो में हम बात करने आ रहे हैं gtl infrastructure limited के बारे में। साथ ही बात करें इसकी मार्केट की लेटेस्ट अपडेट, जिससे आने वाले समय में gtl infra के शॉर्ट टर्म टारगेट्स और लॉन्ग टर्म में इसके क्या टारगेट्स होने वाले। gtl infra की आज के मार्केट की प्राइस की बात करें तो ये स्टॉक आज हमें टू रुपीज़ ट्वेंटी पैसे के आसपास ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है और स्टॉक में आज हमें एक लोअर सर्किट देखने को मिल रही है। और जो मेन रीज़न है आज gtl infra में जो लोअर सर्किट देखने को मिले, जहाँ पे आज देखोगे नज़र डालोगे मार्केट पे तो आज जो मार्केट में क्रैश हमें देखने को मिले, जिस वजह से सभी के सभी स्टॉक्स पे आप नजर आए तो सभी के सभी आज हमें रेड में क्लोज होते हुए नजर आए। तो एक ये भी रीज़न है आज हमें gtl infra में एक लोअर सर्किट देखने को मिल रही है। और जैसा का आने वाले समय में ये स्टॉक हमें एक मल्टीपल रिटर्न्स देने वाला है, क्योंकि जहाँ तक मेरी पुरानी वीडियो की बात करें तो हर वीडियो में आपको बताते आ रहा हूँ कि आने वाले समय में gtl infra में एक अच्छे खासे रिटर्न शॉर्ट टर्म में और लॉन्ग टर्म में दे सकता है, क्योंकि टेलीकॉम सेक्टर का एक लौता ऐसा PENNY STOCK है जो अभी भी हमें काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यू प्राइस में मिलते हुए नजर आए और डे बाय डे जो इसके फंडामेंटल्स में जो हमें इंप्रूवमेंट देखने को मिलती है, जिस वजह से आप ईजिली प्रेडिक्ट कर सकते हो बहुत जल्द स्टॉक में फिर से हमें एक बड़ी तेज़ी देखने को मिल सकती है। gtl infra की आज की सबसे बड़ी न्यूज़ की बात करें तो जो कि हमें वोडाफोन आइडिया की तरफ से देखने को मिलती हुई नजर आई, क्योंकि आप सभी को पता है वोडाफोन आइडिया gtl infra का एक मेजर क्लाइंट है, जहाँ पे वोडाफोन आइडिया ने आज ही की डेट में करीब करीब 45,000 करोड़ का जो फंड रेस किया है 5G services के लिए ऑल ओवर इंडिया के लिए। क्योंकि आप सभी को पता है कि Vodafone Idea all over India में अपनी 4G services gtl infra के थ्रू करते हुए नजर आए। और जो अभी रिसेंटली जो वोडाफोन आइडिया अपनी 5G services roll out करे, जहाँ पे काफ़ी लंबे समय से अच्छे खासे इन्वेस्टमेंट भी करते हुए नजर आए, जिस वजह से आने वाले समय में gtl infra में भी एक अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट होते हुए नजर आएगा वोडाफोन आइडिया की तरफ से। और साथ ही इनके दूसरे क्लाइंट्स की बात करें जैसे कि जियो हो गया, एयरटेल हो गया और जैसे कि बीएसएनएल और पतंजलि ने जो टाइप किया gtl infra के थ्रू, तो आने वाले समय के लिए gtl infra में अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट होते हुए नजर आएगा और इसका फ्यूचर आने वाले समय के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होते हुए नजर आ रहा है। और काफ़ी लंबे समय से वोडाफोन आइडिया में जो फंड रेस की बातें चल रही, जहाँ पे आज हमें इस पे फाइनल अप्रूवल देखने को मिला और कंपनी के एक स्टेटमेंट में ये भी हमें बताया गया करीब करीब 45,000 करोड़ का आने वाले समय में ये फंड रेस करते हुए नजर आए, क्योंकि ऑल ओवर इंडिया में जो gtl infra के through Vodafone Idea already 4G services provide करते हुए नजर आए, लेकिन जो मेन इशू था जो 5G services की, वो आप दूसरे टेलीकॉम ऑपरेटर्स में नजर डालो जैसे कि जियो, एयरटेल ऑलरेडी अपनी 5G services roll out करते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन अभी भी Vodafone Idea 5G services start नहीं करते। तो आज जो साढ़े फोर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ का जो इन्वेस्टमेंट आते हुए नजर आएगा आने वाले कुछ दिनों में वोडाफोन आइडिया में, जिससे जितनी भी टावर कंपनी जैसे कि gtl infra, HFCL limited जो भी टावर शेयरिंग काम करते हैं, उन सभी में एक अच्छा खासा फंड आते हुए नजर आएगा और इससे डेफिनेटली 100% gtl infra को भी एक अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट होते हुए नजर आएगा।
और वही gtl infra के कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करें, जैसे कि gtl infra पे जो एक डेप्ट है जो काफ़ी लंबे समय से हमें देखने को मिला और जिस तेज़ी से कंपनी की जो fundamentals day by day improve होते हुए नजर आए, जहाँ पे ये मार्केट के एक्सपर्ट का ये मानना है कि आने वाले तीन या चार सालों के अंदर है gtl infra पे जितना भी डेप्ट है वो कंपनी हंड्रेड परसेंट डेप्ट फ्री होती हुई नजर आएगी। और जब ये स्टॉक डेप्ट फ्री होते हुए नजर आएगी तो ये स्टॉक जो आज हमें दो रुपये के आसपास देखने को मिल रहा है वो आने वाले समय में बीस और तीस रुपये भी होते हुए नजर आए। और जो मार्केट के एक्सपर्ट है उनका अभी मानना है ये तीन चार साल और लग सकते हैं, लेकिन जहाँ तक मेरा मानना है ये बहुत जल्द भी हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि टेलीकॉम सेक्टर में जो डे बाय डे जो डिमांड बढ़ती हुई नजर है, जो फाइव जी सर्विस है और जो सिक्स जी की भी बातें चल रही, जिस वजह से gtl infra एक टेलीकॉम सेक्टर का एक लौता ऐसा पेनी स्टॉक है जो अभी भी हमें काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यू प्राइस में मिल रहा है। तो डेफिनेटली ये स्टॉक तो हमारे पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए, जो आने वाले समय के लिए हमें एक अच्छे खासे टारगेट शो कर सकता है। और वही बात करें gtl infra आज लोअर सर्किट देखने को मिली, तो अक्सर ऐसे पेनी स्टॉक्स में ऑपरेटर्स भी काफ़ी ज़्यादा एक्टिव होते हुए नजर आ रहा है और जो आज मार्केट क्रैश भी हुआ है तो ये भी कुछ रीजन है जिस वजह आज हमें लोअर सर्किट देखने को मिले। तो फिलहाल तो हमें इसमें अपनी होल्डिंग बरकरार रखनी चाहिए। आज तो हमें लोअर सर्किट देखने को मिली, लेकिन बहुत जल्द फिर से स्टॉक में एक अच्छा खासा मूव देखने को मिलेगा। और जिस तेज़ी से स्टॉक ने जो रिसेंटली जो डेढ़ रुपये से जो दो साठ का जो छलांग लगाई थी, जहाँ से आप नज़र डालो स्टॉक हमें दो रुपये बीस पैसे और दो रुपये पच्चीस पैसे के पास एक स्ट्रॉन्ग रजिस्टेंस भी बनाते हुए नजर आए, जो कि gtl infra के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट नजर आ रहा है। तो फिलहाल तो हमें स्टॉक में अपनी होल्डिंग बरकरार रखनी चाहिए। जैसे gtl infra में कोई लेटेस्ट अपडेट या कोई लेटेस्ट न्यूज़ देखने को मिलेगी तो आपको हमारे चैनल पर सबसे पहले वीडियो देखने को मिलेगी। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करो, चैनल पे न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.